नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल VISHNU A.T.P में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं लेकर आया हूं दो मोरल स्टोरी। जी हां, आपको दो दो मोरल स्टोरी मिलने वाली है, बहुत ही अच्छी है। आपको बस ये बताना है कि दोनों में से सबसे अच्छी कौन सी लगी, क्योंकि स्टोरी तो दोनों ही अच्छी है, आपको गारंटी है कि आपको दोनों स्टोरी पसंद आएगी। लेकिन कमेंट जरूर करेंगे कि दोनों में आपको ज़्यादा अच्छी कौन सी लगी। एक बहुत ही शॉर्ट है जो पहला है, सेकंड थोड़ा सा मीडियम लेंथ का है ना, वो भी शॉर्ट है लेकिन उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की स्टोरी का टाइटल है, पहली स्टोरी का टाइटल है द वाइज मैन, ठीक है, ये पढ़ लेंगे। फिर सेकंड वाइज, ऐसा तो वाइज मैन, वाइज यानी होता है बुद्धिमान, होशियार आदमी। People have been coming to the wise man, people लोग, हैव बीन आ रहे थे, कमिंग आईएनजी फॉर्म है तो हैव बीन कमिंग यानी आ रहे थे, लोग आ रहे थे, टू किसके पास आ रहे थे तो टू का यूज करेंगे प्रपोजिशन, ठीक है। द वाइज मैन बुद्धिमान व्यक्ति के पास, है ना, लोग बुद्धिमान व्यक्ति के पास आ रहे थे। Complaining about the same problems every time, complaining यानी कि शिकायत करने, ठीक है, अबाउट के बारे में, द सेम प्रॉब्लम्स वही वही समस्याएं, यानी बार बार वही समस्या लेके आते थे, ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम, गरीबी है, गरीबी है, कोई बोलता है शादी नहीं हो रही, शादी नहीं हो रही, शादी हो रही, ठीक है, वही वही प्रॉब्लम लेके कंप्लेनिंग करने आते थे, अबाउट यानी के बारे में, एवरी टाइम यानी हर बार वही वही प्रॉब्लम लेके आते थे। One day he told them a joke, one day एक दिन ही यानी उसने, उस बुद्धिमान व्यक्ति ने, टोल्ड कहा या बताया, देम यानी उन्हें, उन्हें क्या कहा, अ जोक, एक जोक यानी वही मजाकिया जो होता ना, चुटकिला बोल सकते हैं, एक चुटकुला सुनाया। And everyone roared in laughter, और एवरीवन यानी हर कोई, रोर्ड वैसे रोर यानी दहाड़ना होता है, लेकिन रोर्ड इन लाफ्टर, लाफ्टर यानी होता है हंसी में, तो इसका मतलब क्या होता है, रोर्ड यानी ठहाका लगाना, ठीक है। तो सभी हर कोई क्या किया, हंसी में ठहाका लगाया, बहुत जोर जोर से ठहाके लगा के हंसने लगे, यानी चुटकुला इतना अच्छा था। अब क्या हुआ उसके बाद, after a couple of time, after यानी के बाद, कपल ऑफ टाइम यानी कुछ मिनटों बाद, कपल ऑफ टाइम यानी थोड़े समय के बाद, एक दो मिनट बाद, he told them the same joke, उसने कहा, देम यानी उन्हें, द सेम जोक वही जोक है ना, वही चुटकुला फिर से कहा, फिर से बताया। And only a few of them smile, और ओनली यानी सिर्फ, अ फ्यू ऑफ देम यानी उनमें से, अ फ्यू यानी कुछ, स्माइल मुस्कुराए, और उनमें से केवल कुछ ही मुस्कुराए। ये पास्ट इनफिनिट टेंस है, सेकंड फॉर्म लगा है। वही जोक को दोबारा बोले तो थोड़ा सा मुस्कुराए। अब क्या हुआ, when he told the same joke for the third time, जब उन्होंने है ना, उसने टोल्ड बताया, द सेम जोक उसी जोक को, चुटकुले को, फॉर द थर्ड टाइम, समय बता रहा तो फॉर का यूज करें, ठीक है, द थर्ड टाइम तीसरे बार भी, है ना, उसी जोक को बताया तो no one laughed at anymore, no one यानी कोई भी नहीं, लाफ्टेड, ठीक है, ये ऐसे लॉगेट नहीं पढ़ेंगे, लाफा ऐसे उच्चारण, लाफ्टेड, एनीमोर यानी और भी, यानी थोड़ा भी नहीं हंसे। पहली बार में बहुत हंसे, सेकंड बार में कुछ लोग मुस्कुराए, फिर से बता रहे हैं, तीसरी बार फिर से उन्होंने वही जोक बताया तो थोड़ा भी नहीं हंसे किसी ने भी, बोले होंगे ये क्या वही वही जोक सुना रहे हैं। लेकिन देखिए भाई बुद्धिमान आदमी है तो कुछ तो बुद्धिमानी वाले काम कर रहे होंगे। The wise man smiled and said, बुद्धिमान आदमी मुस्कुराया, मुस्कुराया, second form past tense indefinite tense, and said और कहा, से का सेकंड फॉर्म सेड, ठीक, मुस्कुराया और कहा, you can laugh at the same joke over and over. You can, आप, कैंट, ये कैन नॉट को शॉर्ट में कैंट लिखा है, नहीं सकते, क्या नहीं कर सकते, लाफ, आप हंस नहीं सकते, एट यानी पर, द सेम जोक यानी उसी जोक पर, आप उसी जोक पर हंस नहीं सकते, over and over, over and over यानी बार बार, बारंबार कहते हैं, ठीक है, बार बार आप एक ही जोक पर नहीं हंस सकते। So why are you always crying about the same problem, so तो वाई आर यू ऑलवेज, आप क्यों हमेशा क्राइंग रोते हैं, अबाउट यानी के बारे में, द सेम प्रॉब्लम उसी समस्या के बारे में। क्लियर हो गया? ये, ये वो यही समझा, बताया ना, छोटी स्टोरी है, उन्होंने यही सीख दी कि भाई जब बार बार आप एक ही चुटकुला पर नहीं हंस रहे हो तो आप बताइए वही वही समस्या पे आप बार बार क्यों रोते हो। Moral of the story, story से हमें क्या शिक्षा मिलती है, देखिए, worrying won't solve your problem. Worrying यानी चिंता करना, फिक्र करना, वॉन्ट ये विल नॉट को है ना शॉर्ट में वॉन्ट लिखते हैं, यानी नहीं होगा, नहीं करेगा, विल नॉट उसे वॉन्ट कहते हैं। चिंता क्या नहीं करेगा, सॉल्व यानी हल नहीं करेगा, your problem, sorry your problems, आपकी समस्याओं को हल नहीं करेगा। चिंता करना है ना, आपकी समस्याओं को हल नहीं करेगा। इट विल जस्ट, इट विल लिखा है एक्चुअल में ऐसे, सॉरी इट विल है, ठीक है, ये करेगा, क्या करेगा, जस्ट सिर्फ वेस्ट योर टाइम, तुम्हारा समय बर्बाद करेगा, एंड एनर्जी और ताकत, ठीक है, क्लियर हो गया। चिंता करना आपकी समस्या का समाधान नहीं करेगा, ये केवल आपका समय और आपका ताकत को बर्बाद करेगा। इसलिए कहते हैं कि कोई प्रॉब्लम में हो ना तो बार-बार मत रोइए, आप उसके बारे में सोच सोच के रोते हो, सोच सोच के रोते हो, तो रोने से क्या होता है कि आपका समस्या का समाधान हो जाएगा? बिल्कुल भी नहीं होगा, आपकी ताकत बर्बाद होगी और आपका समय बर्बाद होगा। आप हाँ चिंता मत कीजिए, चिंतन कीजिए कि इसका हम सॉल्व कैसे करें, कैसे समस्या से दूर हो, कैसे इसका उपाय ढूंढे। लेकिन आप बार बार रो रहे हो वही समस्या लेके, कैसे होगा कैसे होगा, तो वही कहा गया है, जब आप एक चुटकुला पर बार बार नहीं हंस सकते तो आप एक ही परेशानी को बार बार क्यों रोते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं सेकंड स्टोरी, बताएँगे कैसे लगी फर्स्ट स्टोरी।
हैविंग अ बेस्ट फ्रेंड यानी हैविंग यानी होना, बेस्ट फ्रेंड यानी एक सबसे अच्छा दोस्त होना। तो देखते हैं भाई कौन से सबसे अच्छे दोस्त के बारे में बात की गई है। A story tells that two friends were walking through the desert, ठीक है। अ स्टोरी एक कहानी, टेल्स कहती है, बताती है, दैट की टू फ्रेंड्स दो दोस्त, वर वॉकिंग चल रहे थे, वाज वर के साथ आईएनजी फॉर्म पास्ट कंटिन्यूअस टेंस चल रहे थे, थ्रू, थ्रू यानी होता है में से, किसमें से, द डेजर्ट, डेजर्ट यानी होता है रेगिस्तान, रेगिस्तान में से चल रहे थे। During some point of the journey, during यानी के दौरान, सम पॉइंट यानी कुछ बिंदुओं पर, है ना, कुछ समय, है ना, कुछ अवसर, ऑफ द जर्नी यानी यात्रा के कुछ क्षण पर, है ना, कुछ समय में, they had an argument, they had है ना, उन्हें एन आर्ग्यूमेंट यानी उनके बीच क्या हो गई थी, एक, अ, बहस हो गई, उनकी बहस हो गई। अब वो जा रहे थे रेगिस्तान में, तभी कुछ बात पर उनके बीच बहस हो गई, आर्ग्यूमेंट यानी बहस होना, है ना। अब क्या हुआ, and one friend slapped the other one in the face, and और वन फ्रेंड पहला दोस्त, स्लैप्ड, स्लैप्ड यानी थप्पड़ मार दिया, सेकंड फॉर्म है मार दिया, थप्पड़ मार दिया, द अदर वन दूसरे दोस्त पर, इन द फेस चेहरे पर, जो दूसरा वाला दोस्त था उसके चेहरे पर थप्पड़ मार दिया। The one who got slapped was hurt, the one who, one यानी जो, हु है ना, वन हु यानी वो जो, गॉट स्लैप्ड जिसे थप्पड़ पड़ा, वाज हर्ट वो दुखी था। क्या हो गया, वो दुखी हो गया जिसे थप्पड़ पड़ा था। बट विदाउट सेइंग एनीथिंग, लेकिन विदाउट यानी बिना किसी, सेइंग यानी कहे, एनीथिंग और बिना कुछ कहे, रोट लिखा, ये आपका W R I, W R I T write यानी लिखना, उसी का सेकंड रोट है, राइट रोट रिटर्न, तो सेकंड फॉर्म पास्ट इन्फिनिट टेंस। उसने लिखा इन द सैंड, सैंड यानी रेत, वो कुछ भी नहीं बोला झापड़ खाने के बाद उसने रेत पे लिख दिया। चलिए देखते हैं रेत पे उसने क्या लिखा, थोड़ा जूम कर लेता हूं। Today my best friend slapped me in the face, today आज, अब रेत पे क्या लिख रहा है देखिए, माय बेस्ट फ्रेंड मेरे सबसे अच्छे दोस्त ने, स्लैप्ड थप्पड़ मारा, मी यानी मुझे, इन यानी में, द फेस चेहरे में, आज मुझे मेरे सबसे अच्छे दोस्त ने मेरे चेहरे पर थप्पड़ मार दिया। इसने किसमें लिखा, रेत में लिख दिया, रेगिस्तान में था तो। They kept on walking until they found an oasis, ठीक है, दे केप्ट, केप्ट यानी जारी रखा, ऑन वॉकिंग यानी चलते रहे, चलना जारी रखा, अनटिल जब तक, दे फाउंड है ना, फाउंड, फाउंड यानी मिला, एन एक ओएसिस, ओएसिस का मतलब क्या होता है, ओएसिस का मतलब होता है नखलिस्तान, यानी कि जहां पे रेगिस्तान के बीच में थोड़ा सा पानी पत्थर वत्थर रहता है उसे नखलिस्तान कहते हैं, ओएसिस। तो जब तक वो ओएसिस तक नहीं पहुंचते तब तक वो चलते रहे। वेयर, वेयर यानी कहां भी होता है, जहां भी होता है, जहां they decided to take a bath, they decided उन्होंने फैसला लिया, टू टेक यानी लेना, अ बाथ यानी नहाना, टेक अ बाथ यानी नहाना, है ना, नहाना लेना ऐसा तो नहीं होगा, टेक टेक अ बाथ का मतलब ही होता है नहाना। तो उन्होंने नहाने का फैसला लिया कि चलो यहाँ पे नहाते हैं।
The one who had been slapped, ठीक है, द वन हु जो, वन हु यानी जो, जो, जो लड़का था, जो उसका दोस्त था, हैड बीन स्लैप्ड यानी जिसे क्या हुआ था, थप्पड़ मारा गया था, had been slapped, who had been slapped यानी जिसे थप्पड़ मारा गया था, जो थप्पड़ खाया था। Got stuck in the mire, got हो गया, स्टक यानी फंस गया, इन यानी में, द मायर, ये मायर पढ़ेंगे, मायर यानी क्या होता है, कीचड़ को मायर कहते हैं, दलदल कीचड़ है ना, कीचड़ में फंस गया, जो झापड़ खाया था ना वो कीचड़ में फंस गया। एंड स्टार्टेड ड्राउनिंग, और स्टार्टेड शुरू किया, ड्राउनिंग यानी क्या होता है, डूबना, और डूबना शुरू कर दिया उसने कीचड़ में, दलदल में। But the friend saved him, लेकिन द फ्रेंड दोस्त ने सेव्ड हिम, जिसे थप्पड़ मारा था ना उस दोस्त ने उसे बचा लिया। After he recovered from the near drowning, after यानी के बाद, रिकवर्ड, रिकवर्ड यानी फिर से ठीक होना, वापस होना, फ्रॉम द नियर पास में, ड्राउनिंग यानी डूबने के पास, यानी डूबने के पास ही वो क्या हो गया, रिकवर्ड हो गया, फिर से बच गया। He wrote on a stone, उसने लिखा, ऑन यानी पर, स्टोन यानी पत्थर पर। अब जैसे ही वो बच गया है ना, डूबने के करीब ही था और वो बच गया। अब वो बचने के बाद उसने क्या किया, एक पत्थर पर लिखा। पहले रेत पर लिखा था, झापड़ खाया था, अब पत्थर पे क्या लिख रहा है, today my best friend saved my life, आज मेरे सबसे अच्छे दोस्त ने सेव्ड बचाया माई लाइफ, मेरे जीवन को। पहले क्या लिखा था, आज मेरे, मेरे सबसे अच्छे दोस्त ने मुझे थप्पड़ मारा। अब क्या लिख रहा है, आज मेरे सबसे अच्छे दोस्त ने मेरी जान बचाई। The friend who had slapped, the friend दोस्त, हु हैड स्लैप्ड जिसने मारा था, ये आपका पास्ट परफेक्ट टेंस है, हैड के साथ थर्ड फॉर्म, जिसने मारा था, क्या मारा था, थप्पड़ मारा था, एंड सेव्ड और बचाया था, हिज बेस्ट फ्रेंड अपने सच्चे दोस्त को, अपने सबसे अच्छे दोस्त को जिसने बचाया था। आज हिम उसने पूछा, यानी जिसने थप्पड़ मारा था ना उस दोस्त ने अब पूछ रहा है अपने सामने वाले दोस्त से, अरे तू थप्पड़ खाया तो वहां पर रेत में या पत्थर पे देखिए पूछा है। आफ्टर आई हर्ट यू, है ना, आफ्टर यानी के बाद या जब, आई हर्ट यू है ना, तुम्हें हर्ट करने के बाद, हर्ट यानी दुख देने के बाद, you wrote in the sand, you wrote तुमने लिखा, इन द सैंड रेत पर लिखा, एंड नाउ और अब, यू राइट अब तुम लिखते हो, है ना, ऑन अ स्टोन, अब तुमने किस पर लिखा, एक पत्थर पर लिखा। वाई क्यों, अब पत्थर पर लिखते हो, उससे पहले तुमने रेत पर लिखा, क्यों? द अदर फ्रेंड रिप्लाइड, अब यही मोरल है, एंडिंग होने वाली है। दूसरे दोस्त ने जवाब दिया, व्हेन समवन हर्ट्स अस, जब समवन यानी कोई, हर्ट्स यानी दुख पहुंचाता है, अस यानी हमें, जब कोई हमें दुख पहुंचाता है, we should write, we should, should यानी चाहिए, किसी को एडवाइस देते हैं ना तो शुड का यूज करते हैं, हमें लिखना चाहिए, it down, write it down यानी लिखना, हमें इसे लिखना चाहिए इन सैंड रेत में, वेयर जहां, winds of forgiveness, winds of forgiveness यानी क्षमा की हवा, माफी की हवा, can erase it away, can कर सके, इरेज इट अवे यानी उसे मिटाकर दूर कर सके, उसे मिटा सके। क्लियर हो गया। रेत में लिखने से क्या होगा, कोई हमें दुख पहुंचाता है तो उसे हमें रेत पे लिखना चाहिए, ताकि जब माफी की हवा है ना उसे क्या कर सके, वहां से मिटा सके, वहां से उड़ा के ले जा सके।
बट लेकिन when someone does something good for us, जब कोई डज करता है समथिंग यानी कुछ, गुड यानी अच्छा, फॉर अस हमारे लिए, लेकिन जब कोई हमारे लिए अच्छा करता है, we must engrave it in stone. We must हमें जरूर, इनग्रेव, इनग्रेव यानी उकेरना, लिखना, खुदाई करना, उसे इनग्रेवना, सॉरी उसे इनग्रेव कहते हैं। उकेरना ऐसे गड़ा गड़ा के लिखना, हमें उकेरना चाहिए, ठीक है, नक्काशी करना चाहिए, किसमें, इट यानी उसे, इन स्टोन पत्थर पे, where no wind can ever erase it, where जहां, नो विंड यानी कोई भी हवा, कैन कर सके, एवर यानी कभी भी, इरेज इट जहां कोई भी हवा कभी भी उसे मिटा ना सके। यानी कोई बुरा काम करे तो उसे रेत पर लिखो, यानी कि थोड़ी देर के लिए उस बुरे चीज को याद रखो और माफी की हवा से उसे उड़ा दो। लेकिन कोई आपके लिए अच्छा काम करता है ना तो उसे अपने दिल पे लिख लो, जैसे पत्थर पे लिखते हैं ना जो हमेशा मिटता नहीं है, वैसे अपने दिल पे अच्छे कामों को लिख लो ताकि कोई हवा उसे उड़ा ना सके। Moral of the story, story की कहानी शिक्षा क्या मिलती है, don't value the things you have in your life. Don't value यानी उसे महत्व मत दो चीजों को जो तुम्हारे जीवन में है, चीजों को अपने जीवन में महत्व मत दो, बट वैल्यू लेकिन महत्व दो, who you have in your life जो तुम्हारे जीवन में है, ठीक है। चीजों का यानी आपके पास क्या क्या चीजें है, मोबाइल है, कार है, इन चीजों को उतना महत्व मत दो अपने लाइफ में, लेकिन आपके साथ जो है फैमिली है, गरीब है, जैसे दिखते हैं, जो भी है, बूढ़े हैं, जो भी है, उनको वैल्यू दो, चीजों को महत्व मत दो, इंसान को महत्व दो। तो ये थी आज की मोरल, और आपको समझ आ गया। एक मोरल और मिलती है कि बुरे चीज़ों को ज़्यादा दिन तक याद मत रखो, कोई आपके लिए अच्छा कर रहा है उसे याद रखो। नहीं तो क्या होता है, कोई आदमी आपके लिए सौ काम अच्छा किया है और मान लीजिए एक काम आपके लिए बहुत बुरा कर दिया, तो आप ये पूरे आपके निन्यानवे यानी कि पूरे सौ के सौ आपके अच्छे काम को वो भुला देते हैं, केवल इसे याद रखते हैं, अरे मेरे साथ बुरा कर दिया उसने, इसे भी तो याद रखो। इसलिए कहा गया बुरे चीज़ को आप जल्दी भुला दो तो ज़्यादा अच्छा होगा, और अच्छी चीज़ों को हमेशा याद रखो, मेरे लिए अच्छा किया है। ये थी आज की स्टोरी, ये थी आज की मोरल। बताएंगे दोनों स्टोरी में से कौन सी स्टोरी आपको ज़्यादा अच्छी लगी, और यदि आपको और कुछ भी कहना है स्टोरी के बारे में या कुछ भी आपको बताना है या कुछ भी पूछना है तो प्लीज़ कमेंट करेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे। इसका pdf आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड कर दूंगा, टेलीग्राम में जाके VISHNU A.T.P सर्च करेंगे, फॉलो कर लीजिए, pdf प्रोवाइड कर दूंगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।